हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं पार्ट आठ कक्षा ग्यारहवीं की समाज विज्ञान का, जिसका नाम है जी स्थानीय शासन। ठीक है, पहले तो मैं बता दूं Class 11th की पोल साइंस के जितने भी चैप्टर है सारे के सारे मैं अपलोड कर चुका हूं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे पहले वाला चैप्टर अभी थोड़ी देर पहले ही अपलोड किया था, संवाद, ओके। और साथ में मैं chapter wise most important question भी अपलोड कर रहा हूँ, उसे देखना मत भूलना। आपका 90% जो पेपर है ना डिट्टो उस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो से कॉपी आने वाला है, ये बात मैं आपको पहले बता दूँ। साथ में मैंने चैप्टर वाइज एमसीक्यू भी अपलोड किए हैं, और जैसे कि मान लो कोई चैप्टर आपने क्लियर कर लिया, रिवाइज वगैरह करना है, तो सबसे बढ़िया तरीका है कि आप एमसीक्यू की वीडियो देखो, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, ऑप्शन आपको दिए हुए होंगे, ऑप्शन खुद दिमाग में सोचो, ठीक है, उसके बाद वीडियो आगे करके देखो कि आपका आंसर सही है या नहीं है। बहुत बढ़िया तरीके से रिवाइज होगा और आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सा टॉपिक आपका वीक है और कौन सा स्ट्रॉन्ग है। ठीक है जी, खुद जब आप टेस्ट वगैरह देते हो ना, एक तरह का टेस्ट ही होगा, बाकी नहीं तो हमारा जो Main Point Study वाला चैनल, मतलब भरत कुमार खोरवाल वाला चैनल जो है मेरा ब्लॉगिंग चैनल है, मैं उस पर अब लाइव आने वाला हूँ, एक फरवरी से लाइव वगैरह आऊँगा, तो रात को टेस्ट वगैरह करेंगे, तो आप उसे चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो चलो जी आगे आ जाते हैं। तो हमारी प्रथा है कि हम चैप्टर के नाम से शुरू करते हैं। तो चैप्टर का नाम है जी स्थानीय शासन। तो सर स्थानीय शासन का मतलब क्या होता है? हमारी प्रथा है कि चैप्टर के नाम से शुरू करेंगे। तो स्थानीय शासन क्या होता है? गांव और जिले स्तर के शासन को स्थानीय शासन कहते हैं। देखो मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। आपको पता है कि हमारे भारत में केंद्र सरकार होती है जो पूरे देश पर रूल करती है, तो पूरे देश का शासन वगैरह देखती है। दूसरी सरकार होती है राज्य सरकार, जो पूरे राज्य का देखती है देखती है। और राज्य सरकार के अंडर भी एक सरकार होती है, एक नीचे भी एक सरकार होती है, जिसको हम कहते हैं स्थानीय सरकार। ठीक है, और स्थानीय सरकार गांव की अलग होती है, शहर की अलग होती है। एग्जाम्पल दूं, गांव में आप सुनते हो पंचायत, पंचायत सुनते हो ना, ग्राम पंचायत है ना, जिला परिषद, ये क्या है? ये आपकी स्थानीय शासन है, गांव की जो स्थानीय शासन है उसको। और अगर मैं अर्बन एरिया जिलों की बात करूं तो आपने सुना होगा म्युनिसिपैलिटीज, जैसे दिल्ली के अंदर एमसीडी चलती है, महाराष्ट्र के अंदर बीएमसी चलती है, है ना। तो ये क्या है? ये हमारे जिले की स्थानीय शासन है। ठीक है, दिल्ली की जो स्थानीय शासन व्यवस्था है उसको हम कहते हैं एमसीडी, और महाराष्ट्र की को कहते हैं बीएमसी। अपने अपने एरिया का, अपने राज्य का मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। ठीक है जी, क्लियर हो गया। चलो अब है ना, स्थानीय शासन क्यों जरूरी है? मतलब सर कि एक केंद्र सरकार बना दी, राज्य सरकार बना दी, काफी तो है। ये ये जिले की और गांव की अलग सरकार बनाने की क्या जरूरत है, स्थानीय सरकार बनाने की क्या जरूरत है? सर उनके भी इलेक्शन करवाने पड़ते हैं, उनको भी चुनना पड़ता है, है ना, डिफिकल्ट हो जाता है, तो इतना झंझट क्यों लेना? राज्य और केंद्र सरकार से क्या काम नहीं चल रहा? तो ये हम देखेंगे। नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका कि स्थानीय शासन की क्या आवश्यकता है, उनके क्या लाभ है, उनके क्या महत्व है, ये क्या आंसर लिखना है आपको। ठीक है, तो स्थानीय शासन लोगों के सबसे नज़दीक होता है और इस कारण उनकी समस्या का समाधान बहुत तेजी से और कम खर्च से हो जाता है। अब देखो, अगर मेरे पार्क का पार्क का <laughs> ठीक है, पार्क होता है हमारे यहाँ, लेट्स अज्यूम मेरे पार्क का, मैं जिस एरिया में रहता हूँ वहाँ की लोकेलिटी का कोई पार्क है और उस पार्क में कोई बल्ब ख़राब हो जाता है, है ना। अब मैं सीएम के पास तो जाऊँगा नहीं अपने, ठीक है ना, धक्के मार के बाहर निकाल देंगे कि जी बल्ब ठीक करवाना है, या मैं पीएम के पास भी नहीं जाऊँगा, है ना। तो ये चाहूँ एमसीडी वाले ये सही कर देंगे, मतलब मेरे इलाके में एमसीडी वगैरह है, ठीक है, जो हमारी ज़िला जो स्थानीय शासन है उसको मैं बोलूँगा कि सही करो, वो बहुत तेज़ी से और बहुत कम खर्चे में कर देंगे। नहीं तो अगर मान लो मैं सीएम को बोलता हूँ, वो किसी बंदे को भेजेंगे, फिर वो बंदा फिर मतलब खर्चा बहुत हो जाएगा, ठीक है, सीएम के घर से यहाँ तक आने के उतने पैसे लग जाएंगे जितने का बल्ब नहीं आ रहा, है ना। तो स्थानीय शासन सबसे नज़दीक होता है, तो समस्या का समाधान बहुत तेज़ी से और बहुत कम खर्चे में निकल जाता है, ठीक है जी, ओके। नेक्स्ट है कि कारगर और जनहित प्रशासन के लिए स्थानीय शासन महत्वपूर्ण है। अगर आपको काम बढ़िया तरीके से करवाना है और लोगों के फायदे के लिए करवाना है तो स्थानीय शासन बहुत महत्वपूर्ण है। मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लो आपके एरिया के अंदर अ, अ, जो है वो रोड बनाने की ज़रूरत है, ठीक है जी। स्कूल आपके एरिया में बहुत सारे हैं बट रोड बनवाने की ज़रूरत है, सही करवाने की ज़रूरत है। बट अगर जो राज्य सरकार होगी, है ना, उनको इतने नॉलेज नहीं होगी, है ना। अगर मान लो लेट्स अज्यूम कि स्थानीय सरकार नहीं होती तो राज्य सरकार ही सारी करेगी, और राज्य सरकार को इतना मालूम नहीं है कि जी यहाँ पर लोगों को असली दिक्कत क्या है, तो वो ढंग से काम नहीं कर पाएगी, ठीक है, लोगों को इससे ज़्यादा फायदा नहीं हो पाएगा। बट क्योंकि हमारे हर राज्य के अंदर जो है वो एक स्थानीय शासन है, तो इससे क्या होता है कि वहाँ के स्थानीय शासन के अंदर कौन से लोग होंगे, पंचायत के अंदर क्या दूसरे गांव के लोग होते हैं, उसी गांव के लोग होते हैं ना, तो उनको पता होता है कि गांव की एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है, तो उनको बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाते हैं, जनहित के लिए बढ़िया तरीके से काम कर पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए स्थानीय शासन जरूरी है। तीसरा है, स्थानीय शासन स्थानीय लोगों के द्वारा चलाया जाता है और स्थानीय लोगों को अपनी स्थानीय समस्याओं का ज्ञान होता है और वह उन्हें खत्म करने के लिए उचित कदम उठा पाते हैं, है ना। तो मैंने वो ये पॉइंट मैंने आपको बता ही दिया था कि जो स्थानीय लोग होते हैं ना, स्थानीय शासन जो होता है ना, वो स्थानीय लोगों द्वारा चलाया गया चलाया जाता है, ठीक है। तो एक पंचायत वगैरह है, मान लो ग्राम पंचायत है, है ना, या तालुका है या जिला परिषद है, उसमें कौन मेंबर होंगे, कौन होंगे जो उस गांव के होंगे, तो उनको पता है कि यार गांव में एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, बारिश में पानी भर जाता है, सड़क अच्छी नहीं है, रोड अच्छी नहीं है, स्कूल नहीं बन रहे, तो उनको एक्चुअल प्रॉब्लम का पता होता है और वो उसको सॉल्व करने के लिए उचित कदम उठा पाते हैं, ठीक है। मान लो रोड बनाने की बात आई, ठीक है, अब मान लो स्थानीय शासन है, उनको पता है यार इस टाइम रोड बनाना सही नहीं है क्योंकि बारिश आएगी, रोड खराब हो जाएगी, तो वो बाद में खिसका देंगे, तो उनको पता रहता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि स्थानीय सरकार उच्च स्तर की सरकारों का कामगार जो है वो कम करती है। अब देखो स्थानीय, अगर मान लो जो राज्य सरकार है वही सारा का सारा काम करे, हर एरिया का बल्ब वगैरह, पार्क की ये चीज़ें, रोड बना, ये देखे तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसलिए जो स्थानीय शासन सरकारें होती है ना, वो क्या करती है, उससे ऊपर की सरकारों का काम थोड़ा ईजी कर देती है, राज्य सरकार का और केंद्र सरकार का काम थोड़ा ईजी कर देती है। अब उनको छोटे छोटे काम के लिए आना नहीं पड़ता, ठीक है। नेक्स्ट है कि लोकतंत्र में अधिक से अधिक लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए तथा लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए हमें स्थानीय शासन की आवश्यकता होती है। आप देखो वो देश है ना बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और वहाँ पर लोगों की ज़्यादा भागीदारी होती है जहाँ पर स्थानीय शासन होता है, ठीक है। देखो आप है ना अपने सीएम, आप आपका है ना अपने सीएम के साथ पर्सनल टच नहीं होता, आपका अपने पीएम के साथ पर्सनल टच नहीं होता, आप उनको नहीं जानते, आप तो जानते हो, वो नहीं जानते आपको। बट ऐसा एमसीडी वालों के साथ या आपके एरिया में जो स्थानीय सरकारी होती है उसके साथ नहीं होता। गाँव के अंदर जो पंचायत है आप उनको जानते हो, वो आपको थोड़ा बहुत जानते हैं। तो इससे क्या होती है, लोगों की भागीदारी बढ़ती है और लोकतंत्र मजबूत होता है, ठीक है। चलो जी, नेक्स्ट आते हैं कि स्थानीय, भारत में स्थानीय शासन का विकास। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि सर भारत में स्थानीय शासन का सिस्टम कब स्टार्ट हुआ? तो मैं आपको बता दूं, भारत में ना सबसे पहले आधुनिक समय में, देखो वो बहुत पुराने राजाओं के टाइम में भी होता था, ठीक है, बट वो इलेक्टेड नहीं होते थे, राजा चुन लेता था ना जिस बंदे को, वही बन जाता था। बट आजकल के आधुनिक समय में क्या होता है, स्थानीय शासन के निर्वाचित निकाय सन 1882 में ब्रिटिश टाइम में सबसे पहले स्थानीय शासन के लिए लोगों को चुना गया था, वोटिंग वगैरह करवाई गई थी। और उस टाइम जो भारत का वायसराय था उसका नाम था लॉर्ड रिपन। आपसे पूछा जाएगा कि भारत के अंदर जो स्थानीय शासन का प्रावधान है वो कब आया, 1882 में आया, लॉर्ड रिपन के टाइम में आया था। और उस टाइम में ना हमारे स्थानीय शासन को मुकामी बोर्ड कहा जाता था, यानी लोकल बोर्ड कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद धीरे-धीरे कुछ और चेंज हुए, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आया, 1935 आया। इसमें भी जो, जो हमारी स्थानीय सरकारें है ना, जैसे ग्राम पंचायत हो गई, गाँव के अंदर हो गई, उनको थोड़ी सी पावर दी गई, ठीक है। और गांधी जी का भी मानना था कि स्थानीय शासन और विकेंद्रीकरण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर अपने लोकल एरिया की प्रॉब्लम को अच्छे से सॉल्व करना है ना, तो लोकल एरिया में बढ़िया शासन होना चाहिए, ठीक है। और पावर को लोकल एरिया के मेंबर को भी देना चाहिए, लोकल एरिया की सरकारों को भी देना चाहिए, ठीक है। चलो, अब ये तो हमारा आज़ादी से पहले हो गया, जैसे कि हमने देखा कि 1882 आज़ादी से पहले था, 1919 और 1935 भी आज़ादी से पहले था, यानी ये मतलब ब्रिटिश लेकर आई थी। उसके बाद क्या हुआ, भारत का जब, भारत जब स्वतंत्र हो गया तो उसके बाद क्या हुआ कि 1952 के अंदर एक सामुदायिक विकास कार्यक्रम, ठीक है, कम्युनिटी डेवलपमेंट एक प्रोग्राम वगैरह चलाया गया। और इस प्रोग्राम के पीछे सोच यह थी कि स्थानीय विकास की विभिन्न गतिविधियों में जनता की भागीदारी हो। इस पृष्ठभूमि में ग्रामीण इलाकों के लिए एक त्रिस्तरीय पंचायत राज की व्यवस्था की सिफारिश की गई। याद रखना, सिफारिश बनाई नहीं गई थी। 1952 के अंदर क्या था, एक सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया गया जिसमें बोला गया कि अगर आपको किसी गांव का, ग्रामीण इलाकों का विकास करना है ना, तो त्रिस्तरीय पंचायत होनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात बोली गई थी, बट हुआ नहीं था, बोली गई थी, सिर्फ सिफारिश रखी गई थी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, कुछ प्रदेश जैसे कि गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, उसने क्या किया 1960 में निर्वाचन द्वारा बनाए निकायों की प्रणाली अपनाई, मतलब उन्होंने इलेक्ट इलेक्शन वगैरह करवाना शुरू किए हमारे कुछ राज्यों के स्थानीय सरकारों के। लेकिन इन प्रदेशों में इन स्थानीय निकायों की शक्ति नहीं थी, वह स्थानीय विकास में की देखभाल मतलब इतनी शक्ति नहीं थी कि वो स्थानीय विकास की देखभाल कर सके। मतलब वोटिंग तो करवाई थी गुजरात ने और महाराष्ट्र ने 1960 के दशक में अपने इलाकों के अंदर स्थानीय शासन के लेकर वोटिंग तो करवाई थी, और उससे कोई फायदा नहीं हो पाया क्योंकि उन्होंने स्थानीय सरकार को पावर ही नहीं दी। अब लेट्स एज्यूम कि एक स्थानीय सरकार चुन ली गई, मान लो आपके एरिया में स्थानीय सरकार है, बट वो ना पार्क का काम कर सकती, ना रोड बना सकती, ना कुछ देख सकती, तो क्या कोई फायदा होगा स्थानीय सरकार का? नहीं, है ना। तो ये हुआ।
ओके, उसके बाद क्या हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1987 के अंदर एक स्थानीय शासन की संरचना में गहन पुनर्वलोकन की शुरुआत हुई। मतलब एक्चुअल में 1987 के अंदर लोगों ने अच्छे से सोचना शुरू कर दिया कि हाँ जी, स्थानीय सरकार को होना और उनके इलेक्शन करवा रहा, उनको पावर देना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए 1989 में एक पी के थुंगन समिति थी, उसने स्थानीय शासन के निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की। उन्होंने बोला कि देखो, अगर हमने स्थानीय सरकार बना दी है, ठीक है, बट कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में उनकी पावर नहीं लिखेंगे ना तब तक, तब तक कोई फायदा नहीं है, फिर तो कोई भी राज्य मनमानी कर लेगी, है ना। तो इसलिए अगर आप चाहते हो कि जो हमारी स्थानीय शासन है वो थोड़ी पावरफुल बने, वो भी ढंग से काम करे, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि स्थानीय शासन को आप पावर भी दो। और क्या क्या बात बोली गई, उनके चुनाव भी समय समय पर करवाओ, ठीक है, उनके संवर्त और कुछ उनको टॉपिक भी दो, जैसे आपको पता है राज्य सूची, समवर्ती सूची है ना, तो कुछ विषय उनको भी दो जिससे वो भी उन विषयों पर काम कर सके, ठीक है। और संविधान में संशोधन करके उनको धन वगैरह भी दो, पैसे भी दो, ऐसा ना हो कि पैसे के लिए बार बार राज्य सरकार के पास हाथ मांगना पड़े, मतलब हाथ मांगना कह रहा हूँ, हाथ फैलाना पड़े, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन ये है कि पी के थुंगन ने सिर्फ सिफारिश की थी या एक, हाँ सिफारिश की थी, तो क्या इस सिफारिश को कभी माना गया था? Answer is yes. P K Thungon के तर्ज पे ही हमारे संविधान में संशोधन किए गए, नाइन सेवेंटी थ्री संशोधन और चौहत्तरवां संशोधन। तिहत्तरवां संशोधन जो था ना वो गांव के लिए था, गांव के अंदर स्थानीय शासन को मजबूत किया गया, कैसे किया गया, क्या क्या बात करी गई ना, उन्नीस तिहत्तरवें संशोधन में उसकी बात करेंगे। और चौहत्तरवें संशोधन में शहर के अंदर, यानी जैसे मैंने बताया दिल्ली में म्युनिसिपैलिटीज़ है ना, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, तो ये सारी की सारी चीज़ों को बनाया गया और उनको पावर वगैरह दी गई। क्या क्या पावर दी गई, क्या क्या हुआ, उसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि गांव एक्चुअल में किसे कहते हैं और शहर किसे कहते हैं, ठीक है। आपको ये भी नहीं पता होगा कि गांव और शहर ये नहीं होता कि मतलब एक डेफिनेशन होती है शहर की भी, उसको हम आगे देखेंगे। बट पहले मैं बता दूं कि तिहत्तरवां संशोधन चौहत्तरवां संशोधन आया कब था। तो सन 1992 में संविधान के अंदर तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन को संसद में पारित किया गया था। और संविधान का जो तिहत्तरवां संशोधन था वो गांव के स्थानीय शासन से जुड़ा हुआ था और जो पंचायती राज व्यवस्था से जुड़ा हुआ था, और जो चौहत्तरवां संशोधन था वो शहर की स्थानीय सरकारों से जुड़ा हुआ था, ठीक है। और 1993 में यानी पारित होने के एक साल बाद उसको लागू किया गया था, ठीक है जी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हमारा तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन जो था वो स्थानीय सरकारों के लिए कब पारित हुआ था, तो आप बोला 1992 में पारित हुआ था, जैसे कि हमने ऊपर देखा। आपसे पूछा जाए कब लागू हुआ था, तो 1993 के अंदर लागू हुआ था। अब हम देखेंगे कि 1992, 1993 के अंदर जो हमारा तिहत्तरवां संशोधन और चौहत्तरवां संशोधन लागू हुआ था, तो तिहत्तरवें संशोधन में क्या बात बोली गई थी, ठीक है। तो पहली बात तो हमारे तिहत्तरवें संशोधन में ये बोली गई थी कि त्रिस्तरीय बनावट की स्थानीय शासन होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि गाँव के अंदर है ना एक पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए जिसमें तीन स्तर का ढांचा होना चाहिए। क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है कि सबसे नीचे होनी चाहिए ग्राम पंचायत, यानी एक गांव में होनी चाहिए ग्राम पंचायत, और जब दो तीन गांव को मिला दिया जाए तो उसके ऊपर होनी चाहिए एक क्या, तालुका, जिसको हम मंडल भी कहते हैं। फिर उसके ऊपर सबसे ऊपर वाली एक होनी चाहिए प्रणाली जिसको हम कहते हैं जिला परिषद, जिसमें बहुत ही सारे गांव आते हैं। तो ये व्यवस्था शुरू की गई, ठीक है। तो त्रिस्तरीय बनावट हो गई ना, सबसे नीचे ग्राम पंचायत, और ग्राम पंचायत के हेड को क्या कहा जाता, कहा जाता था, पंच कहा जाता था, सरपंच जिसे कहा जाता है। और फिर जो तालुका होती थी वो उससे ऊपर होती थी, और सबसे ऊपर जो होती है वो जिला पंचायत होती थी, ठीक है जी। तो ये एक संशोधन वगैरह किया गया था, ठीक है, कि त्रिस्तरीय बनावट वाली वो बनाई गई थी। और साथ में संशोधन, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में इस बात का भी प्रावधान था कि ग्राम सभा अनिवार्य रूप से बनाई जानी चाहिए। ग्राम सभा का क्या मतलब होता है, अभी मैंने आपको बोला ग्राम पंचायत, तो ग्राम पंचायत को कौन चुनता है? ग्राम पंचायत को चुनता है जी ग्राम सभा। ग्राम सभा का मतलब क्या होता है, जो भी बंदा गांव के अंदर अट्ठारह साल से ऊपर है ना, वो सारे के सारे ग्राम सभा के मेंबर है। तो इसमें यही बात बोली गई थी संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में कि हर बंदा जो भी अट्ठारह साल से ऊपर है उसको ग्राम सभा का मेंबर बनाया जाना चाहिए, ठीक है जी। चलो पहला पॉइंट आपको समझ आ गया ना, तिहत्तरवें संशोधन में त्रिस्तरीय बनावट की बात करी गई थी। दूसरा चुनाव, ठीक है, ये बोला गया था तिहत्तरवें संशोधन में कि पंचायती राज के चुनाव जो है वो अनिवार्य करवा दिए जाए, होने ही होने चाहिए, और चुनाव लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किए से जरूरी से जरूर कर जरूरी कर दिए गए। इसका मतलब है कि ये बोल दिया गया पहली बात तो कि पंचायत के चुनाव जो है वो होने ही होने चाहिए। पहले पता क्या होता था, पंचायत के चुनाव होते ही नहीं थे, है ना। मान लो कोई पाँच साल में इलेक्शन हुए, फिर उसके बाद वो जो पहले पंचायत थी वो हट गई, उसके बाद तीन चार साल बाद दोबारा से पंचायत के इलेक्शन हो गए, बट फिर ये हटा दिया गया और बोला गया कि पंचायती राज के चुनाव जो है वो अनिवार्य होंगे और डायरेक्टली लोग चुनेंगे। ऐसा नहीं है कि कोई सीएम वीएम खुद चुन ले कि जी तुम बन जाओ सरपंच, ऐसा खत्म कर दिया गया, ठीक है। उसके साथ तिहत्तरवें संशोधन में क्या था, जो हमारी अनुसूचित जाति है और जनजाति है ना, उनके लिए सीटें रिजर्व करी गई थी, ठीक है, और तीनों स्तर पर सीटें रिजर्व करी गई थी, और साथ में महिलाओं के लिए भी वन थर्ड सीटें रिजर्व करी गई थी। और महिलाओं के अंदर से भी, जैसे मान लो सौ हैं, सौ टोटल हैं हमारे स्थानीय सरकार के मेंबर हैं, उसमें से जो थर्टी थ्री सीटें हैं वो फीमेल्स के लिए रिजर्व कर दी, और उन थर्टी थर्टी थ्री सीटों में से भी वन थर्ड यानी ग्यारह सीटें जो है वो एस सी एस टी की वुमेन्स के लिए रिजर्व कर दी, ठीक है जी। तो ये आरक्षण वगैरह भी दिया गया तिहत्तरवें संशोधन में। और चौहत्तरवें संशोधन में क्या किया गया, कुछ ऐसे टॉपिक जो पहले राज्य सूची में आते थे, यानी जिन टॉपिक पर सिर्फ और सिर्फ राज्य सरकार कानून बना सकती थी और देख रेख कर सकती थी ना, अब उसको क्या किया गया, स्थानीय सरकार को दिया गया, ठीक है। तो ऐसे 19 विषय जो पहले राज्य सूची में थे, अब पहचान कर संविधान की 11वीं अनुसूची में दर्ज किए गए। इन विषयों को पंचायती राज संस्थाओं को हस्तांतरित कर दिया गया। अधिक अधिकतम मामलों में, अधिकतम हो गए, अधिकतम मामलों में इन विषयों का संबंध स्थानीय स्तर पर होने वाले विकास और कल्याण के कामकाज से था, ठीक है जी, समझ आ गया। तो बहुत सारे विषय जो थे वो सारे के सारे राज्य सरकार से हमारे स्थानीय सरकार को भी दिए गए और 11वीं अनुसूची में लिखे गए। आपसे पूछा भी जा सकता है कि दो क्वेश्चन आ सकते हैं, पहले कितने विषय थे, कितने विषय को राज्य सूची से निकालकर 11वीं सूची में डाला गया, कितने, 29 विषयों को। और ये भी पूछा सकता है स्थानीय सरकार के जो विषय है वो कहाँ लिखे हुए हैं, 11वीं अनुसूची में लिखे हुए हैं, ठीक है जी। अब आते हैं थोड़ा सा नीचे। इन कार्यों का वास्तविक हस्तांतरण प्रदेश के कानून पर निर्भर है। हर प्रदेश यह फैसला करेगा कि इन 29 विषय में से कितने को स्थानीय निकायों के हवाले करना चाहिए, ठीक है। मतलब ये ना, ये 29 विषय जो थे ना वो स्टेट को सौंप दिए गए, जैसे दिल्ली को, वेस्ट बंगाल को, हरियाणा को, यूपी को। ये डिसाइड करेंगे कि स्थानीय सरकार को कितनी पावर दी जानी चाहिए, कितने विषय दिए जाने चाहिए, ये स्टेट पे छोड़ दिया, ठीक है। नेक्स्ट का काम क्या किया कि चुनाव करवाने के लिए ना एक राज्य चुनाव आयोग बनाया गया। अगर आपसे पूछा जाता है कि पंचायत के चुनाव कौन करवाता है तो इलेक्शन कमीशन मत लिखना, राज्य चुनाव आयोग लिखना, ठीक है। तो पंचायती राज के संस्थाओं के चुनाव करवाने की जिम्मेदारी इसको दे दी और साथ में एक वृत्तीय वित्तीय आयोग भी बनाया गया, राज्य वित्तीय आयोग। तो प्रदेशों की सरकार जो थी के लिए हर 5 वर्ष में एक प्रशासनिक वित्तीय आयोग बनाना जरूरी कर दिया गया कि हर राज्य को केंद्र जो हमारा स्थानीय सरकार है उसके लिए एक वित्तीय बनाना पड़ेगा, प्रादेशिक जो है वो वित्तीय आयोग बनाना पड़ेगा हर 5 साल के अंदर। इससे क्या हो सके कि यह आयोग प्रदेश में मौजूद स्थानीय शासन की संस्थाओं की अधिक आर्थिक स्थिति का जायजा लेता है और देखता है कि उनको कोई पैसे वैसे की ज़रूरत तो नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या समझ आया स्थानीय सरकार में क्या क्या बात बोली गई थी तिहत्तरवें संशोधन में कि ती-, तीन स्तरीय बनावट होगी, है ना, ग्राम पंचायत, तालुका और जिला पंचायत, चुनाव होंगे इनके रेगुलर, आरक्षण की जाएगी सीट है, बहुत सारे टॉपिक राज्य से हमारे स्थानीय सरकार को दिए जाएंगे, उनके चुनाव करवाने वो कर दिया, अनिवार्य कर दिया। और चुनाव कौन करवाएगा, राज्य चुनाव आयोग, और साथ में पैसे के लिए राज्य वित्तीय आयोग भी बनाया गया। अब सर चौहत्तरवां संशोधन, एक्चुअल में चौहत्तरवां संशोधन क्या था, तिहत्तरवां संशोधन का दोहराव था। मतलब जो तिहत्तरवें संशोधन में बात बोली गई थी ना कि त्रिस्तरीय बनावट होगी, है ना, इलेक्शन करने के लिए अलग से एक चुनाव आयोग बनाया जाएगा, राज्य चुनाव आयोग, आरक्षण की जाएगी सीटें, ये सारी की सारी चीज, ची, चीज़ें ही जो है वो चौहत्तरवें संशोधन में भी डाली गई, ठीक है। बट जो चौहत्तरवां संशोधन था वो शहरों के लिए था। अब शहर होते क्या हैं, सिंपल है, शहर क्या होते हैं कि जिस एरिया की आबादी कम से कम 5000 हो, ठीक है। दूसरा है कि वहाँ पर मैक्सिमम लोग यानी 75% से कम से कम 75% लोग ऐसे हों जो खेती ना करते हो।
ठीक है। अगर देखो आप अगर दिल्ली में रहते हो, ठीक है, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, मेरे को पता है मेरा जो मेरा मेरा जो इलाका है ना वो एक शहर का इलाका है। मेरे को कैसे पता? क्योंकि मेरे एरिया के अंदर है ना बहुत ही मतलब खेती तो होती नहीं है और ऊपर से पाँच हज़ार से ज़्यादा पॉपुलेशन भी है, तो इसलिए मैं शहर वाले एरिया में हूँ, ठीक है। और तीसरा पॉइंट ये है कि जो जनसंख्या है, जनसंख्या का घनत्व कम से कम 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होना चाहिए, यानी एक किलोमीटर में कम से कम 400 लोग रहने चाहिए। 400 से अगर कम है तो वो गाँव हो जाएगा, बट अगर 400 या 400 से ज़्यादा है तो वो शहर हो जाएगा। क्लियर हो गया जी? चलो आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई हो। नेक्स्ट आते हैं कि स्थानीय शासन के, अच्छा एक और बात आपसे ना पता है घुमा के क्वेश्चन भी पूछा जा-, जाता है, ये आपसे पूछा जाएगा कि नाइनटीन नाइन्टी टू के बाद कौन-कौन से बड़े बदलाव आए थे जिसकी वजह से स्थानीय शासन मजबूत हुआ। तो वो भी यही है, त्रिस्तरीय बनावट है ना, इलेक्शन, चुनाव, आरक्षण कर दिए गए थे, ये सारी की सारी बातें यही लिखनी है आपको, ठीक है। अब आते हैं नीचे कि स्थानीय शासन के समक्ष समस्याएं कौन-कौन सी। हमारे स्थानीय शासन को भी कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। पहले तो धन का अभाव, राज्य सरकार जो है वो कभी-कभार पैसे देने में आनाकानी कर देती है, जबकि राज्य वित्त आयोग बनाया है फिर भी मना कर देती है कभी-कभार तो। नेक्स्ट है कि वित्तीय मदद के लिए सरकार पर निर्भर रहती है वो, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पहली बात तो पैसे नहीं रहते उनके पास, खुद का कोई पैसे का सोर्स नहीं है। दूसरी बात है वो राज्य पर निर्भर रहते हैं, राज्य कभी-कभार मना कर देती है। दूसरा, जनता का, अ, जागरूकता, जनता का जागरूकता ना होना, या जग, जनता, अ, की जागरूकता ना होना, इसका मतलब ये है कि लोग जागरूक नहीं है। वो पीएम सीएम के इलेक्शन में वोट देने तो जाते हैं, बट स्थानीय शासन में कभी कभार वोट देने नहीं जाते। उनको लगता है एमसी का इलेक्शन है, छोड़ना, छुट्टी है इलेक्शन की, सोएंगे घर पे। तो ये एक दिक्कत है। दूसरा, आय से अधिक तो खर्च है उनका, इतने उनको पैसे मिलते नहीं जितने उनके खर्च हो जाते हैं, रोड बनाने में इतने पैसे खर्च हो जाते हैं। तो ये कुछ समस्याएं हैं जिसका, अ, सामना कर रही है हमारी स्थानीय शासन, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि स्थानीय शासन के कौन-कौन से विषय हैं, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, टोटल मिला के हमने बात करी थी 29 विषय, इसमें कुछ ही विषय दे रखे हैं और आपको कुछ ही लिखने हैं एग्जाम में। इनमें से भी एग्जाम में एक नंबर में क्वेश्चन ही आएगा, जैसे शिक्षा, सड़कें, कमज़ोर तबकों का कल्याण, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब होता है राशन वगैरह जो दिया जाता है ना फ्री में, वो आता है सार्वजनिक वितरण प्रणाली में। ग्रामीण विकास, सिंचाई वगैरह, ये सारा का सारा हमारा किस एरिया में आता है, ये हमारा ग्रामीण इलाकों में आता है, ठीक है जी। आई होप ये बात आपको पता चल गई हो। बाकी जैसे मैंने बताया क्या ना, देखो पहली बात तो यह है कि जो notes वगैरह ना वो आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। इस चैप्टर के, चैप्टर हमारा ख़त्म हो चुका है, बहुत छो-, छोटा चैप्टर था, ठीक है। तो हमारे notes आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे, वेबसाइट पे सीधा चले जाना, गूगल पे लिखोगे ना main point study, वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। आप देखो अगर सपोर्ट करना चाहो तो कॉन्ट्रीब्यूटर्स के बटन से सपोर्ट कर सकते हो। और ये बात उन बच्चों के लिए नहीं है जो फाइनेंशियली वीक है, ठीक है बच्चे। आप अगर फाइनेंशियली वीक हो, प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ये सिर्फ उन बच्चों के लिए जो फाइनेंशियली स्टेबल है, ठीक है जी, जिनको लगता है कि वो कर सकते हैं सपोर्ट तो वही करे, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि ये जो notes है ये मैं Telegram Channel पे भी दे दूंगा, क्योंकि वेबसाइट पे अभी notes अपलोड नहीं किए, कर दूंगा मैं बट अभी नहीं, अभी तक नहीं किए। तो वेबसाइट आपको notes है ना, आपको वेबसाइट पे छो-, अभी नहीं बट टेलीग्राम पे तो मिल ही जाएंगे। टेलीग्राम पे इसमें लिख रखा है कि 97, बट 97 नहीं है, एक्चुअल में 2000 या मैं बोलूँ 2200 से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। Main point study 11th arts लिखोगे ना, ये रहा चैनल का नाम, तो आप Telegram Channel पे आ जाओगे, यहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी, ठीक है जी। और बाकी मैं आपको बता दूं हमारे डिफरेंट डिफरेंट चैनल है। क्या मेन पॉइंट टेक का चैनल सबसे इंपॉर्टेंट चैनल है। बेसिकली इस पर मैं ये बताता हूँ स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है, ठीक है। जैसे कि एनिमेशन वीडियो बना के यूट्यूब पे कैसे अपलोड कर सकते हो, बिना फेस दिखाए यूट्यूब पे कैसे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। फ़ोन से एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, दूसरे की वीडियो यूट्यूब पे कॉपी करके कैसे अर्न कर सकते हो, फ्री में वेबसाइट कैसे बता सकते हो, वेबसाइट से कितनी अर्निंग होती है, ये सारी की सारी चीज़ें मैं मेन पॉइंट टेक पे बताता रहता हूँ। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैनल है। जैसे मैंने बताया बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर थोड़ी फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, ये सारी की सारी चीज़ें, तो बच्चे आप अर्न करो, ट्राई करो एटलीस्ट, ठीक है, और बहुत ईजिली आप अर्न कर पाओगे। मैं आपको बता रहा हूँ, इस टाइम इलेवंथ या ट्वेल्थ में जाओगे तो बर्डन थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। और वैसे भी जो आपको छुट्टियाँ मिले ना इलेवंथ के बाद, उसमें ट्वेल्थ का भी प्रिपेयर करना, बट छुट्टियों के बीच में यूट्यूब वगैरह भी ट्राई करना है, वेबसाइट बनाने का ट्राई करना, और वो भी फ्री में बताया है, दूसरे की वीडियो यूट्यूब पर कॉपी करके अर्न करने की कोशिश करना, ठीक है, बहुत ईजिली आप अर्न कर पाओगे, ओके। और हमारे और भी डिफरेंट डिफरेंट चैनल है, जैसे मैंने बोला था ना कि मैं मतलब आपको अगर टेस्ट वगैरह देना हो तो मैं लाइव आऊँगा, तो मेरा भरत कुमार खोरवाल वाला चैनल है, इस पर आ जाना लाइव वगैरह, हम क्वेश्चन वगैरह देखेंगे। और मेन पॉइंट स्टडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना, और मेन पॉइंट टेक पे भी बाईस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ और बाकी चैप्टर की वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.